आज तुम लोग को पढ़ने में बहुत मज़ा आ जाएगा। कैसे सो? देखो हम बताते हैं। Hello everyone, I am Shambhu Verma and welcome to my YouTube channel. तो फिलहाल देखो यहाँ पर अभी क्लास ऑफलाइन और ऑनलाइन के साथ साथ दोनों स्टार्ट हो गया। तो आज हम कुछ बताने वाले हैं कि आज पढ़ने में मज़ा आ जाएगा ऑफलाइन पर भी और यहाँ पर भी। आप सबको भी पढ़ने में मज़ा आएगा यूट्यूब पर, क्योंकि फ़िलहाल हम यहाँ पर आज कुछ सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। सीरीज़ करने का मतलब यह है कि जब हम ऑफलाइन क्लास ले रहे थे, फ़िलहाल उस समय यहाँ पर इतना सारा व्यवस्था नहीं था जो कि हम आप सबको वीडियो यूट्यूब पर अपलोड कर पाए और आप सबको भी दे पाए। उससे पहले हमने चैप्टर पढ़ करके रखा था और क्या हम पढ़ाए थे GOC चैप्टर, किसको किसको याद है? <laughs> अरे अभी तो ख़त्म हुआ, दो चार दिन पहले ख़त्म हुआ था, आज नहीं रहेगा। चलो खैर याद तो है, सभी को बोला कि याद है। आज हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे GOC में बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर, जो इससे पहले मेरा मोल कॉन्सेप्ट का चैप्टर चल रहा था उसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर डिस्कस किए। आगे हम डिस्कस करते रहेंगे और इस पर भी आज GOC में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर बात करेंगे जो neet 2022 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा और हमेशा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि इसका जो थ्योरी पोर्शन था, किसका GOC का जो थ्योरी पोर्शन था उसको हमने लगभग पढ़ा करके ख़त्म कर दिया, जिसके बाद हम आज उसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर डिस्कस करेंगे। तो रेडी हो सबको पढ़ने के लिए? जोर से बोलो एक बार ताकि यहाँ तक आवाज़ आ जाए, माइक तक। नहीं आ रहा है? आएगा नहीं, क्योंकि शायद बच्चे दूर में, जिसके कारण आपको हो सकता है गया होगा या नहीं गया होगा, हम नहीं कर सकते, हम देखेंगे तो फिर बताएंगे अगला वीडियो में। देखो यहाँ पर क्वेश्चन आज स्टार्ट करने वाले कौन सा चैप्टर, GOC, यानी किसके लिए, नीट neet 2022 के लिए। क्या चीज़ GOC चैप्टर में हम क्या करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर डिस्कस करेंगे जो neet 2022 के लिए। तो देखो पहला क्वेश्चन को हम यहाँ पर लिख रहे हैं और पहला क्वेश्चन का आंसर देने का प्रयास बहुत जल्दी में करना। देखो क्वेश्चन ये रहा कि how many two degree hydrogen atom present in the given following compound. यानी क्या क्वेश्चन समझ में आ गया? क्वेश्चन समझ देखो हम पढ़े और क्वेश्चन समझ में आ गया, क्योंकि इसका हम ज़्यादातर अभी एक्सप्लेन भी नहीं किए और बोल रहा है कि समझ में आ गया। समझ में आ जाएगा क्योंकि हम शुरू से लेकर के छोटे छोटे क्वेश्चन पर लेकर के आगे हम हायर क्वेश्चन पर भी जाएंगे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है neet 2022 के लिए। और डीपीपी भी हम देंगे तो डीपीपी को सॉल्व करना। पूछा कि how many two degree hydrogen atoms present in the given following compound, यानी यह जो कंपाउंड दिया गया है, कंपाउंड दिया गया है तो इस कंपाउंड में पता करना कि टू डिग्री जो है, कि टू डिग्री जो हाइड्रोजन एटम है क्या हो जाएगा, टू डिग्री जो हाइड्रोजन एटम है वह कितना सारा हो जाएगा। तो देखो पूछा कि टू डिग्री हाइड्रोजन एटम, तो जो डिग्री कार्बन का होता है वही डिग्री क्या हो जाता है, हाइड्रोजन का होता है। समझना यहाँ पर ध्यान से कि देखो जो डिग्री कार्बन का होता है वही डिग्री किसका होता है, हाइड्रोजन का हो जाता है। यानी कार्बन एंड हाइड्रोजन का जो डिग्री होगा वह क्या हो जाएगा, सेम डिग्री हो जाएगा। तो आप बताओ, इतना सारा हम आगे इसका थ्योरी तो बताए, बताओ इसका सही आंसर क्या होगा, तो लोग भी बताओ। पीछे वाला हंस रहा गधा। देखो क्या होगा, गिन करके देखो, काउंट करके, बहुत मज़ा आएगा। उसके बाद फिर हम आगे अच्छे अच्छे क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर जाएंगे तो हो सकता है आपको वहाँ पर डिस्टर्ब होगा। और जो चैप्टर हम बता दिए तो चैप्टर में पूरा सारा इसका थ्योरी पोर्शन है, कवर है। उस समय भी हम दो चार क्वेश्चन को डिस्कस करते जाते थे साथ में। तो हमने क्या बताया, कितना आएगा आंसर, जवाब आया किसी के पास? आ गया? कौन सा आंसर होगा? फोर आंसर। देखो कोई कोई बोल रहा है फोर आंसर और कोई कोई सेवन आंसर बोल रहा है। हमें तो लग रहा है कि आंसर कौन सा होना चाहिए। अच्छा बता रहे, देखो तुरंत देख लेते हैं। One two three four five six seven, answer तो सेवन होना चाहिए, ऑप्शन नंबर थ्री। देखो क्या होता है, हम चेक भी कर लेते हैं इसका सही आंसर क्या होना चाहिए। सब क्या बताए कि जो डिग्री कार्बन का होता है वही डिग्री किसका हो जाता है, हाइड्रोजन का। यानी जो डिग्री कार्बन का हो जाएगा वही डिग्री हाइड्रोजन का होगा। अब इसमें पूछा है कि टू डिग्री हाइड्रोजन होगा, यानी टू डिग्री इसमें हमें हाइड्रोजन को पहचानना है कि कौन सा हाइड्रोजन होगा जो टू डिग्री होगा। तो यदि हम यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर कितना हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन है। यहाँ पर यदि हम देखते हैं तो हम काउंट कर लेते हैं किसको, हाइड्रोजन को। यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, यहाँ पर भी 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 एक हाइड्रोजन है, यहाँ पर वन टू थ्री फोर। इस प्रकार से अब हम देखें कि इसमें हाइड्रोजन कितना प्रेजेंट है। हाइड्रोजन कितना दिख रहा है, one two three four five six seven दिख रहा है। यहाँ तो कैलोरी नहीं रहता तो क्या हो जाता है, हाइड्रोजन हो जाता है। अब हमें पहचाने कि टू डिग्री, तो अब देखो कि हमने बोला कि जो डिग्री कार्बन का होगा वही डिग्री किसका हो जाएगा, हाइड्रोजन का हो जाएगा। तो यहाँ बात किसका हुआ है, टू डिग्री का। तो जो डिग्री, जो कार्बन टू डिग्री में होगा वही कार्बन का जो लगे हुए कंपाउंड एटम जो होगा हाइड्रोजन, उसी का डिग्री क्या हो जाएगा, टू डिग्री। तो इसमें यदि हम देखते हैं एक नंबर से चलते हैं, कहाँ से, यहाँ से चलते हैं, तो इसको यदि हम एक नंबर मान लेते हैं, नंबर वन मान लेते हैं, तो यहाँ पर जो कार्बन है, अभी इस कार्बन का जो डिग्री पहचानने का नियम होता है कि जिस कार्बन का हमें डिग्री देखना है, यानी जो कार्बन का डिग्री हमें पता करना है उस कार्बन को देखेंगे कि वो कितने कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है आपस में। यानी मान लो कि हमें इस कार्बन का यहाँ पर जो कार्बन है उस कार्बन का यदि हमें डिग्री देखना है तो इस कार्बन पर देखते कि कितना और इसके साथ जुड़ा हुआ है ग्रुप। तो यहाँ पर एक कार्बन के साथ इधर भी है, इधर भी है, इधर भी है, तो कितना जुड़ा हुआ है, तीन के साथ जुड़ा हुआ है। तो यानी यह कितना डिग्री हो जाएगा, थ्री डिग्री हो जाएगा। कौन सा, एक नंबर का कितना हो जाएगा, वन नंबर का थ्री डिग्री हो जाएगा।
यहाँ पर यदि हम देखते हैं तो क्या हो जाएगा, इस कार्बन का जो डिग्री होगा वह कितना होना चाहिए बताओ जल्दी। जो डिग्री कार्बन का होगा वही डिग्री क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन का। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, टू डिग्री हो जाएगा, क्योंकि आपस में जो कार्बन जुड़ा हुआ है, यानी आपस में जो यहाँ पर कार्बन जुड़ा हुआ है वह कितने के साथ जुड़ा हुआ है, साफ कर देते ताकि आपको देखने में भी अच्छा लगे। कितने के साथ जुड़ा हुआ है, यानी वन टू के साथ जुड़ा हुआ है। यहाँ का कार्बन है वह कितने के साथ, अन्य दो कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है, तो यह कितना डिग्री हो जाएगा, इसका टू डिग्री हो जाएगा। इसी तरह इसका भी हो जाएगा टू डिग्री। यहाँ पर कितने के साथ जुड़ा हुआ है, थ्री के साथ, यहाँ कितना डिग्री हो जाएगा, थ्री डिग्री, और जो हो जाएगा वह टू डिग्री होगा। यहाँ पर भी जो होगा वह टू डिग्री, क्योंकि ये इस कार्बन के साथ ये किधर से जुड़ा हुआ है, ये किधर से जुड़ा हुआ है। तो इस कार्बन का डिग्री कितना हुआ, दो हुआ। जो डिग्री कार्बन का होगा वही डिग्री किसका हो जाएगा, हाइड्रोजन का। सीरियसली समझना ध्यान से, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका भी टू डिग्री होगा, इसका भी टू डिग्री, यहाँ पर थ्री डिग्री। अब पहचानो कि कौन सा हो जाएगा, वन। अब देखो कि इसमें दो डिग्री का कार्बन कितना आया, यानी वन टू एक दो तीन चार पाँच छः और एक कितना आ गया, सात। यहाँ पर जो तीन डिग्री है, थ्री डिग्री थ्री डिग्री, इसको हम काउंट नहीं करेंगे। तो अब देखो कि हाइड्रोजन का कितना डिग्री हो जाएगा, वन डिग्री, यानी एक दो तीन चार पाँच छः सात, कितना डिग्री हो गया इसका, डिग्री जो आया वह कितना आ गया, सेवन आया कि नहीं, कितना आ गया, सेवन डिग्री कार्बन आ गया। तो सेवन डिग्री कार्बन का क्या हो जाएगा, सेवन कहाँ गया, सेवन डिग्री हाइड्रोजन इसका भी हो जाएगा। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर थ्री। कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री, यानी सेवन इसका हो जाएगा। यानी इस कंपाउंड में जो का हाइड्रोजन जो प्रेजेंट है टू डिग्री वाला, वह कितना प्रेजेंट है, सात हाइड्रोजन प्रेजेंट है टू डिग्री वाला इस कंपाउंड में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन समझो, समझ में आया कि नहीं आया बताओ, किसको किसको नहीं समझ में आया? आ गया समझ में, चलो अच्छी बात, अच्छी बात है, समझ गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला जाता है कि अगला क्वेश्चन देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम बता देना चाहते हैं कि क्वेश्चन को लिखने के लिए वीडियो में हो सकता है कि आपका समय ज़्यादा जाता होगा, जिसके कारण हम इसको यहाँ पर रुकवा देते हैं और क्वेश्चन को लिख लेते हैं, उसके बाद में फिर हम वहाँ पर वीडियो को पॉज किया हुआ स्टार्ट कर देते हैं, ताकि आपका भी समय बच जाए। ऑफलाइन ऑनलाइन वालों के लिए जो यूट्यूब पर देखेंगे अपलोड किया हुआ, क्योंकि फ़िलहाल तो यहाँ पर जो बैठे हुए हैं तो उसके लिए तो कोई ऐसा व्यवस्था है नहीं यहाँ पर जो कि हम क्वेश्चन तुरंत लिख पाए। क्वेश्चन तो लिखने में जो भी एक मिनट तीस सेकंड जो भी समय लगता है तो थोड़ा बहुत लग ही जाता है, जिसके कारण हमें पॉज करना पड़ता है। और हम नहीं चाहते कि आप सबों का ज़्यादा समय व्यर्थ जाए, जिसके कारण आप सब हो सकता है दूसरा वीडियो भी देख पाएंगे। तुरंत क्वेश्चन में देखो पूछा कि identify which functional group is not present in the given following compound, यानी इस कंपाउंड में जो दिया गया कंपाउंड इस कंपाउंड में कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट नहीं है। पहला ऑप्शन में आपको दिया गया कीटोन, दूसरा में दिया गया एस्टर, तीसरा में दिया गया अमाइड, चौथा में दिया गया ईथर। क्या तो आप देखते हैं कि इसमें से कौन कौन से फंक्शनल ग्रुप में क्या क्या प्रेजेंट है। तो पहचान के बताओ इसमें कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट नहीं है। कोई दे सकता है आंसर इसका? बताओ जल्दी। आप सब यदि इसका आंसर जानते होंगे तो कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, बता के रखिएगा वीडियो में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आसान भी क्वेश्चन है। तो जल्दी आंसर बताओ कौन सा हो जाएगा। क्या ऑप्शन नंबर फोर ईथर? देखो ऑप्शन नंबर फोर ईथर बोल रहे हैं। क्या आप सब इसमें सहमत है ऑप्शन नंबर फोर के लिए? यदि सहमत है तो देखो हम इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले पहचान लेते हैं कि इस कौन से कंपाउंड में जो कीटोन का फंक्शनल ग्रुप होता है, कीटोन का फंक्शनल ग्रुप क्या होता है? सी वो होता है, यानी आर सी डबल ओ होता है, इसमें आर सी ओ होता है सिर्फ। खैर हम इसको यहाँ पर छोड़ देते हैं। सबसे पहले देखो इसमें यहीं से पहचान जाएंगे तो इसको क्यों ज़्यादा तकलीफ करेंगे इसको लिख करके। क्या देखो यहाँ पर सबसे पहले ध्यान से देखो कि यदि हम इस फंक्शनल ग्रुप को देखना चाहते हैं तो यह क्या दर्शाता है। यहाँ पर जो फंक्शनल ग्रुप हमें दिख रहा है वह क्या दर्शाता है? क्या कुछ दर्शा रहा है, कुछ दिख पा रहा है यहाँ पर? हाँ, क्या दिख रहा है बताओ जल्दी। कीटोन ना, क्या दिख रहा है? कीटोन। अब यदि हम यहाँ पर देखते हैं कीटोन का जो फंक्शनल ग्रुप होता है वह क्या होता है? सी डबल ओ होता है, यानी आर सी डबल ओ होता है। दूसरा देखना बहुत आसान क्वेश्चन है, इसमें जो यहाँ से शो करता है आप सब मिस्टेक यहाँ पर जरूर करेंगे। क्या करेंगे कि कभी-कभी इसको आप सब कीटोन ले लेंगे यहाँ पर, क्या इसको भी सी डबल ओ ले लेंगे। जैसे आप यहाँ पर इसको सी डबल ओ लिया आपका गेम हो गया। क्या हो जाएगा? गेम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो यहाँ दिख रहा है वह क्या है, यहाँ पर इसको हम पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक लेंगे। जो यह हमें शो कर रहा है वह क्या शो कर रहा है बताओ जल्दी, कौन बताएगा इसका? हम्म, किस तरह दिख रहा है? यहाँ पर जो हमें कंपाउंड दिख रहा है वह क्या दिख रहा है? सी डबल ओ दिख रहा है, यानी सी डबल ओ को हम क्या बोलते हैं? ईस्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? ईस्टर। तो यहाँ पर क्या शो कर रहा है? ईस्टर, ईस्टर शो कर रहा है। अब इस कंपाउंड को यहाँ पर आप सब इस तरह ले लोगे, क्या तुरंत ले लोगे और बोल दोगे कीटोन है। यहीं पर जिस तरह जैसे इसको आप लिए क्या हो जाएगा, आपका गेम हो जाएगा, और गेम हो जाएगा तो आपका क्वेश्चन क्या हुआ, ख़त्म हो गया, और ख़त्म हो गया तो आप कहीं का नहीं रह गए, ना घर का रह गए ना घाट का रह गए। तो इस प्रकार से यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको जब हम लेंगे तो पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक लेंगे। जो यह सो कंपाउंड करता है फंक्शनल ग्रुप या किसका, एमाइड का है।
किसका है? एमाइड का है। अब देखो कि इसमें कौन कौन सा मिला। अब यदि हमें चार गो में तीन ऑप्शन मिल गया, एक नहीं मिल रहा है, तो क्या हम आंसर नहीं पता कर पाएंगे? जरूर पता कर पाएंगे। तो जो नहीं मिला इसमें वही आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं इसमें मिला करके, यहाँ पर कीटोन मिला, क्या कीटोन मिल गया? बिल्कुल सही। दूसरा क्या है? आ, दूसरा क्या है यहाँ पर अमाइड है ना, दूसरा क्या है? अमाइड भी मिल गया ऑप्शन नंबर थ्री में। तीसरा क्या ईस्टर मिला, देखो तो क्या ईस्टर भी मिल गया, यानी सी डबल ओ, जो सी डबल ओ क्या ईस्टर मिल गया, ये भी मिल गया। यानी कौन सा नहीं मिला? ऑप्शन नंबर फोर नहीं मिला, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर नंबर फोर हो जाएगा, क्योंकि इसमें पूछा गया था कि identify which functional group is not present, यानी इनमें से कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट नहीं है। तो क्या यह क्वेश्चन समझ में आया? बताओ कोई कमेंट सेक्शन में, यहाँ पर बताओ कोई क्वेश्चन समझ में आ गया तो जल्दी इसको उतारो, बहुत कम समय में इसको उतार लो ताकि ज़्यादा समझ पाओगे। और आगे क्वेश्चन आप सबको यदि समझ में आया होगा तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम उसका रिप्लाई वहीं पर आपको दे देंगे कमेंट बॉक्स में। हर एक क्वेश्चन का अगला क्वेश्चन पर भी हम डिस्कस करेंगे आगे। अगला क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इजी, हमें उम्मीद है कि इजी ही रहेगा। क्या उतार लिया इसको? उतार लिया तो देखो कुछ हम बता देते हैं, कुछ छोटे छोटे टिप्स बता देते हैं आप सब ऑनलाइन क्लास वालों के लिए कि जो देखो माइक भी इधर उधर हो जाता है हमेशा। बात यही कि आप सब ऑनलाइन क्लास के माध्यम से जब पढ़ रहे हैं तो अच्छी तरह से पढ़ें, हमेशा समझें और टॉपिक पर फोकस करें, जो हम बताते हैं आप उसको उतना ही ध्यान में रखें। हम धीरे धीरे आगे और लेवल उच्च लेवल के क्वेश्चन पर जाएंगे और उच्च लेवल के क्वेश्चन पर हम आगे सॉल्व कराएंगे। और ऑफलाइन वालों के लिए तो हमेशा भाग्य खुला रहता है, क्योंकि हम यहाँ पर डीपीपी को भी सॉल्व करवाते हैं और, और सारे क्वेश्चन पर भी हम देखते हैं आसान से। तो आप सब।